दोस्तों नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र सिंह और मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जापानीज़ लैंग्वेज। तो आप लोग तैयार हो जाइए जापानीज़ लैंग्वेज सीखने के लिए, क्योंकि आज जो अगर आपके पास एक्स्ट्रा स्किल है, एडिशनल स्किल है, तो आपकी वैल्यू तीन चार गुना ज़्यादा रहेगी। जिसके पास सिर्फ एक स्किल है वो भी ठीक है दोस्तों, वो अर्निंग कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास एडिशनल स्किल है तो आप अच्छी इनकम कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों अभी मैं बताऊं कि जापानीज़ लैंग्वेज का स्कोप क्या है, जापानीज़ लैंग्वेज क्यों सीखें, क्योंकि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो जापानीज़ के ही चल रहे हैं आजकल हमारे इंडिया में। जैसे कि मेट्रो ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है, बुलेट ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है, वो सारा टोटली जापानीज़ है। इंडियन कंपनीज़ हैं वो सारी जापान की कंपनियों के साथ कोलैबोरेशन कर रही हैं। जैसे कि अभी वो मेडिकल मेडिकल जो इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें जापानीज़ आ गए हैं, ऑटोमोबाइल में तो काफ़ी समय से वो हैं ही, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़ में वो हैं, फूड इंडस्ट्रीज़ में भी वो हैं। तो सारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें जापानीज़ का स्कोप अभी बढ़ रहा है और सारे बहुत सारे प्रोजेक्ट आने वाले हैं और बहुत सारी कंपनीज़ आने वाली हैं। तो अगर जापानीज़ लैंग्वेज आपके पास है और आप एक इंडस्ट्री में काम कर रहे हो दोस्तों, तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों मैं स्टार्टिंग में एक इंजीनियर के तौर पे काम करता था, उसके बाद मेरे को पता लगा कि हाँ यार जापानीज़ लैंग्वेज स्किल होनी बहुत ज़रूरी है। मैंने धीरे धीरे जापानीज़ लैंग्वेज सीखी और तीन साल, दो या तीन साल है क्योंकि दोस्तों मैं काम करता था, दो तीन साल में, सिर्फ दो तीन साल में मैंने अपना जो कैरियर था वो चेंज कर दिया। इंजीनियर से सीधा मैं जापानीज़ इंटरप्रेटर पे आ गया था। तो जो जब मैंने सीखी थी दिल्ली में, मैंने जापानीज़ लैंग्वेज सीखी थी, उस समय मैं बस से जाता था इंस्टीट्यूट में, तो काफ़ी पैसे लगते थे, काफ़ी टाइम भी लगता था और जो इंस्टीट्यूट की फीस फीस थी दोस्तों वो भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो जो इसके लेवल रहते हैं वो पाँच रहते हैं। तो हर लेवल के लिए जो मैं अगर टोटल कॉस्ट बताऊं तो फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड रहती है, ज़्यादा भी रहती, अब शायद ज़्यादा हो गई होगी। ये काफ़ी मुश्किल था उस समय क्योंकि मैं ड्यूटी भी करता था, जापानीज़ लैंग्वेज भी सीखता था, फिर अकेला रहता था दोस्तों, खाना वाना भी बनाना रहता था। तो ये सारी दिक्कतें आप लोगों को नहीं होंगी क्योंकि जो ऑफलाइन मैंने उस समय पे सीखा था वो मैं आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री लेके आया हूँ यूट्यूब पर, ताकि आप लोग घर बैठकर जापानीज़ लैंग्वेज सीख सकें। तो जापानीज़ लैंग्वेज सीखना ज़रूरी इसीलिए क्योंकि बहुत सारी जापानीज़ कंपनियाँ आ रही हैं। अभी मैं बता देता हूँ आपको कि आपको तैयारी क्या-क्या करनी है जापानीज़ लैंग्वेज सीखने के लिए। सबसे पहले तो आपको तीन नोटबुक ले लेनी है दोस्तों। वो तीन क्यों लेनी है वो मैं आपको बाद में बता देता हूँ। एक फोर कलर पेन ले लो। फोर कलर पेन क्यों लेना है? क्योंकि जो आप नोट्स बनाओगे उसमें हेडिंग अगर रेड कलर की रहेगी, उसका जो टॉपिक है वो ब्लू कलर में रहेगा, सब सब टाइटल जो रहेगा वो अगर ग्रीन या ब्लैक कलर में रहेगा तो थोड़ा समझने में आसानी रहेगी। जो भी मैं आपको यूट्यूब पे बताऊंगा आप उसको नोट करते रहिए। मैं आपको गारंटी देता हूं दोस्तों कि जापानीज़ लैंग्वेज आपको घर बैठे बैठे मैं सिखा दूंगा। सिर्फ जो मैं बता रहा हूं चैनल पे उसको याद कीजिए और जापानीज़ लैंग्वेज सीख जाइए। और दोस्तों ये भी है कि अभी जो जापानीज़ लैंग्वेज के इंटरप्रेटर हैं जो अपने इंडिया में है वो काफ़ी कम है। इसका रीज़न यही है दोस्तों क्योंकि इंडिया में जो इंस्टीट्यूट हैं सिर्फ मेन मेन सिटीज़ में हैं, जैसे कि दिल्ली है, मुंबई है, पुणे है, कलकत्ता है, अभी शायद अहमदाबाद में भी शायद शुरू हुआ है। तो और कहीं ऐसा इंस्टीट्यूट है नहीं जो जापानीज़ लैंग्वेज सिखाता हो। अभी कुछ स्कूलों ने शुरू किया है कि जापानीज़ लैंग्वेज वो सिखाएं स्टूडेंट्स को, क्योंकि स्कोप बहुत अच्छा है। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आप एडिशनल एक स्किल रखें। अगर आप किसी इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं तो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर आप किसी जापानीज़ कंपनी में मूव करते हो तो आपकी वैल्यू अलग रहेगी। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं स्टार्ट कर रहा हूं दोस्तों ये पूरा कोर्स क्यों ज़रूरी है मैंने आपको बता दिया है, क्या-क्या तैयारी करनी है वो मैंने आपको बता दिया है। तैयारी यही रहेगी कि फोर कलर पेन रखें, एक तीन नोटबुक रखें, और दूसरा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों। और एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, आजकल क्या करते हैं दोस्तों लोग कि अभी इंटरटेनमेंट में काफ़ी टाइम निकाल देते हैं। ठीक है, इंटरटेनमेंट ज़रूरी है, लेकिन इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट करना उसके लिए सही नहीं है। चाहे आप कहीं पे वर्किंग हो, कहीं पे एम्प्लॉय हो, तो भी मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप एक एडिशनल स्किल आपके पास रखें। अगली वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि जापानीज़ लैंग्वेज में कैसे स्वर होते हैं, कैसे व्यंजन होते हैं, कैसे इसको लिखा जाता है, ये कितने टाइप की होती है, कितने इसमें लेवल्स होते हैं, कैसे कैसे इनको पार करना है, ये सारी जो बातें हैं मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में डाल दूंगा। और उसके बाद हम अपना जो कोर्स है वो स्टार्ट करेंगे लेसन फर्स्ट से। तो दोस्तों आप अपने तैयारी के साथ आइए, तीन नोटबुक रखिए, एक कलर पेन रख लीजिए, फोर कलर पेन जो आता है वो रख लीजिए। अगर आपको फोर कलर नहीं रखना तो वन कलर भी रख लीजिए, वो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.